अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जनाब हम सब भी खैरियत से हैं। और जनाब आज नाश्ते में बन रहे हैं कीमे वाले पराठे। आपने ने मेरी लास्ट वीडियो में देखा था मैंने प्याज कीमा बनाया था। तो अगर हमारे घर में कीमा बच जाए, वैसे तो बचता नहीं क्योंकि प्याज कीमा इतना टेस्टी होता है कि वो <laughs> बचता नहीं है। अगर बच जाए तो फिर अगले दिन हम सुबह नाश्ते में ना कीमे के पराठे बनाते हैं। तो यहाँ पर बस मैं बच्चों को ना कीमे के पराठे बना के दे रही थी। सर्दियों में सुबह ना नाश्ते के वक्त सिर्फ़ पराठे ही अच्छे लगते हैं और मेरे ख़्याल से सर्दियों की जितनी चीज़ें हैं ना वो सब बनती भी ऐसी है कि जिसके पराठे जो है ना वो बहुत अच्छे बनते हैं। चाहे आप मिक्स सब्ज़ी बना लो, चाहे आप आलू मेथी बना लो, चाहे आप साग बना लो, इन सब के जो पराठे हैं ना, मूली के पराठे, इन सब के जो पराठे हैं ना बहुत टेस्टी बनते हैं। क्योंकि गर्मियों में तो इतनी हैवी नाश्ता किया नहीं जाता क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो तब होता है बस लाइट सा नाश्ता किया जाए। लेकिन सर्दियों में ये है कि पराठे सही खाए जाते हैं और वज़न भी सही बढ़ाया जाता है। मुझे लगता है सर्दियों की जितनी भी सौगात है ना वो सारे इंसान को जो है ना मोटा करती है, चाहे आप वो गाजरों का हलवा हो जाए, चाहे ड्राई फ्रूट्स हो जाए, चाहे पराठे हो जाए, तो वज़न तो बढ़ता ही बढ़ता है सर्दियों में हर एक का। तो बस जनाब यहाँ पर जो है ना नाश्ते में हमारे मज़ेदार से कीमे के पराठे बन के तैयार हो गए हैं और बस यहाँ मियाँ साहब जो है ना ऑफ़िस के लिए तैयार हो रहे हैं। तो बस इनको भेजने के बाद फिर मैं जो है ना हसन का लंच बॉक्स वो तैयार करूँगी। और आज लंच में जनाब बन रहे थे फ्राइज़, तो यहाँ पर आलू मैंने कट कर लिए थे और उसमें एक चम्मच जो है ना मैंने मैदे का डाला है और जनाब एक ही चम्मच भर के मैं इसके अंदर कॉर्नफ्लोर वो डालूँगी। और बस ये इतने मज़े के और क्रिस्पी बनते हैं ना, आप एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करेगा। और इसमें आपने हस्ब ज़रूरत जो है ना अपने हिसाब से मिर्च मसाले डालने हैं। मैंने इसमें नमक डाला है, सुरख मिर्च डाली है, लहसुन का पाउडर डाला है, लहसुन का पाउडर लाजमी डालेगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है और यहाँ पर मैं मिक्स हर्ब डाल रही हूँ। और मैं आपको एक और सीक्रेट बताऊँ कि अगर आप इसके अंदर चिकन पाउडर भी डाल दोगे ना तो इसका टेस्ट बहुत आला हो जाएगा। तो बस जनाब अब इसको हम करते हैं फ्राई। और यहाँ पर ऑयल को आपने पहले अच्छा सा गर्म कर लेना और फिर इसमें जो है ना आपने फ्राइज़ वो डालने हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपने फ्राइज़ डालने के बाद ना इसमें चम्मच फ़ौरन नहीं चलाना। जब आपके फ्राइज़ थोड़े से फ्राई हो जाए ना तो फिर आपने इसमें चम्मच चलाना, वरना सारी कोटिंग जो है ना वो उतर जाएगी। एक आपने ये ध्यान रखना है कि ऑयल अच्छा सा गर्म हो फिर आपने फ्राइज़ डालने, और दूसरा कि आपने फ़ौरन इसमें चम्मच नहीं चलाना। जब थोड़े से फ्राई हो जाएंगे, फिर इसमें आपने जो है ना चम्मच चलाना है। और बस जनाब यहाँ पर मैंने एक सॉस इसमें डाल दी है। सॉस मैंने नहीं आपको बताई, लेकिन चलें फिर किसी वीडियो में सॉस का भी आपको बताऊंगी। वैसे ये वही सॉस है जो मैं अक्सर बर्गर्स वगैरह के लिए भी बनाती हूँ। और आज खाने में मुझे बनाने थे lahori chanay, तो बस जनाब यहाँ पर जो है ना चनों की तैयारी स्टार्ट हो गई हुई है। और यहाँ पर जो है ना मैंने चने साफ़ करके उसको मैंने भिगो के रखना था। तो यहाँ पर ना मैं भूल गई थी कि रात को भिगोना, तो फिर मैंने सुबह ही इसको जब भिगोने लगी तो मैंने इसमें एक चम्मच जो है ना मीठे सोडे का डाल दिया था और इसको मैंने ना तीन घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। और फिर जनाब इसको आपने पानी को, चनों को अच्छा सा जो है ना बाद में वॉश कर लेना, क्योंकि इसके अंदर मीठा सोडा डला हुआ है। चनों को अच्छे से धोने के बाद मैंने प्रेशर लगा दिया और जो है ना बीस मिनट में हमारे जो चने थे ना वो बहुत अच्छे से कुक हो गए थे। तो बस जनाब चले हम मसाला बना लेते हैं चनों का। यहाँ पर मैंने पतीली में ऑयल डाला है और यहाँ पर ज़ीरा, बदियान का फूल और छोटी बड़ी इलायची ये मैंने ऑयल में डाल दिया। अब इसको हम हल्का सा फ्राई करेंगे। और फिर यहाँ पर जनाब मैंने <laughs> एक बड़े साइज़ का प्याज ले लिया था और उसको मैंने ना चॉप कर लिया था। अब ये प्याज हम इसके अंदर डाल देंगे और प्याज को अच्छा सा जो है ना फ्राई करेंगे कि प्याज का जो कलर है ना वो चेंज हो जाए। जैसे ही प्याज का कलर चेंज होगा तो इसके अंदर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया था। एक चम्मच जो है ना आ, मैंने भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डाला। इसमें जो है ना सब्ज़ मिर्चें वो भी ब्लेंड हुई हुई है। और फिर उसको भुनने के बाद जनाब इसके अंदर हम डाल देंगे दही। दही को भी हम अच्छा सा फेंट के डालेंगे। अब इस सारे मसाले को जनाब हम अच्छा सा जो है ना भुनेंगे। और फिर इसके बाद इसमें मैंने नमक और इसमें मैंने हल्दी और जनाब इसमें सूखा धनिया पीसा हुआ और जो है ना इसके अंदर जो जाएगा ना वो कुटी हुई लाल मिर्च वो मैंने इसमें डाल दी। ये सब मैंने मसाले आपको बता दिए। आप अपने हिसाब से जो है ना नमक मिर्च का हिसाब रख लेगा क्योंकि आपको कौन सा टेस्ट पसंद है। और फिर बस इस सारे मसाले को हम अच्छा सा भुनेंगे। और जनाब यहाँ पर मैंने एक प्याली यही सफ़ेद चने जब उबल गए थे ना तो उसको मैंने एक प्याली चने लिए थे और साथ ही पानी लेके ना इसको मैंने ब्लेंड कर लिया था। और बस इस जो मिक्सचर को ना हम इस सारे मसाले के साथ जो है ना अच्छा सा फ्राई करेंगे। और फिर जनाब इसके अंदर जो अब बारी आनी है ना वो डलने है चनों की। और ये चनों का पानी है ना ये आपने वेस्ट नहीं करना, इसी जो हम डिश बना रहे हैं ना इसके अंदर ही इस्तेमाल होगा इसका पानी। अगर आप पानी फेंक भी दें तो आप सिंपल पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन जनाब जो ये चनों का पानी है ना ये बहुत इसमें टेस्ट देता है। और फिर जनाब हम यहाँ पर डाल दिया है मैंने एक चम्मच काली मिर्चों का और डेढ़ चम्मच भर के मैंने इसमें चिकन पाउडर का डाला है। चिकन पाउडर से इसका टेस्ट बहुत जो है ना आला किस्म का हो जाता है। और साथ मैंने चार पांच जो है ना इसके अंदर हरी मिर्चें डाल दी है। अब ये सारे मसाले को जो हम दोबारा से चनों के अंदर अच्छा सा मिक्स करेंगे। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आ, कोई ऑयल हमें नज़र नहीं आ रहा, लेकिन जनाब इसके अंदर शुरू में हमने बहुत ऑयल डाला था, तो अब हम इसको ढक के रख देंगे और जो है ना इसको पाँच मिनट हल्की आंच पे पकाएंगे तो सारा ऑयल जो है ना वो ऊपर आ जाएगा और हमारे मज़ेदार से जो है ना lahori chanay वो बन के तैयार हो गए हैं।
अच्छा, साथ ही मैं ना दूसरा काम भी कर रही थी, वो था कि आज मुझे जो है ना desighee निकालना था, तो मैंने मलाई जो है ना सुबह से ही ना फ्रिज से निकाल के रख दी हुई थी और फिर इसको ना ये जैसे ही मलाई तीन चार घंटे बाहर रहने के बाद सॉफ्ट हुई तो उसको मैंने ब्लेंडर में डाल के उसको ब्लेंड कर लिया। और फिर जैसे ही हम इस ब्लेंड कर लेंगे तो इसके अंदर हम ठंडा पानी डालते हैं ना तो फ़ौरन से जो है ना मक्खन निकल के बाहर आ जाता है। और फिर जो ना बस मक्खन को यूँ मैंने निकाल के इसको दोनों हाथों से इसको प्रेस करी, उसका पानी सारा निकल गया। और बस अब ये जो मक्खन है ना इसको हम सारा जो है ना एक पतीली के अंदर निकाल लेंगे। अब मक्खन को बनाएंगे हम desighee। तो बस जनाब अब इसको हम रख देंगे चूल्हे के ऊपर और हल्की आंच पर रखना है चूल्हे के ऊपर और इसको मेल्ट होने देना है। और बस ये मेल्ट होती रहेगी और बस देखें ये इस फॉर्म में आ जाएगी। देखें नीचे आपको desighee जो है ना वो नज़र आना शुरू हो गया हुआ है। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस जो है ना अच्छी लग रही होंगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो आपने क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट तो लाजमी करना है। तो बस जनाब अब ये जो हमारा desighee निकल आया था और अब इसको मैं अपने डब्बे में डाल लूँगी। तो अब आप दो मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।